नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Examination 27 में। आज की क्लास में हम Time and distance के पार्ट थर्ड को कवर अप करेंगे। बहुत ही शानदार तरीके से क्वेश्चंस को हल करेंगे, तो वीडियो में शुरू से लेके एंड तक बने रहें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए क्वेश्चंस पर चलते हैं। 21 नंबर से हल करेंगे। इससे पहले के सभी क्वेश्चंस को हम हल कर चुके हैं। तो देखिए क्वेश्चन है, 6000 किलोमीटर की एक उड़ान में एक वायुयान को मौसम खराब होने के कारण अपनी औसत गति 400 किलोमीटर प्रति घंटा कम करनी पड़ी तथा उसके उड़ान के समय में 30 मिनट की वृद्धि हो गई। उड़ान का मूल समय कितना था, ये ज्ञात करना है हमें। तो देखिए जो कुल दूरी कितनी है, 600 किलोमीटर की दूरी तय करना था। मौसम खराब होने के कारण वो अपनी गति 400 किलोमीटर प्रति घंटा कम कर देता है, तो उसके जो उड़ान है उसमें 30 मिनट की वृद्धि हो जाती है। तो उड़ान का मूल समय क्या है ये ज्ञात करना है, यानी कि कितने समय उड़ान भरना था वायुयान को, ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं इसे। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या दिया है, 6 किलोमीटर की एक उड़ान में, यानी कि कुल दूरी कितनी हो गई 6 किलोमीटर, दूरी कितनी, distance कितनी हो जाएगी 6000 किलोमीटर। तो देखिए दोस्तों दूरी तो है छः छः हज़ार किलोमीटर आ गई दूरी। फिर बोल रहा है मौसम खराब होने के कारण अपनी औसत गति 400 किलोमीटर प्रति घंटा कम करनी पड़ी तथा उसके उड़ान के समय, उसके उड़ान के समय जो पहले का उड़ान का समय था उससे 30 मिनट की वृद्धि होती। जो पहले वाला समय था उसे हम एक्स मान लेते हैं, क्योंकि समय दिया नहीं है तो एक्स मान लेते हैं। तो देखिए दूरी हो गई 6000 किलोमीटर, उड़ान का समय कितना मान लिए, एक्स मान लिए। फिर बोल रहा है मौसम खराब होने के कारण, मौसम खराब होने के कारण उड़ान के समय में एक आधे घंटे की यानी कि 30 मिनट की वृद्धि हो, हो जाती है। तो उड़ान का मूल समय कितना है। तो देखिए, तो देखिए मौसम खराब होने के पहले वो 6000 किलोमीटर एक्स की एक्स घंटे की चाल से चल रहा था, एक्स किलोमीटर यानी कि एक्स घंटे में पहुंच रहा था। तो देखिए मौसम खराब होने पर वो 400 किलोमीटर की गति का प्रति घंटा कमी करता है गति में। तो ये 6000 किलोमीटर, 6000 किलोमीटर कितने समय में पार करेगा, उसको वो बोल रहा है 30 मिनट की वृद्धि होती है। मौसम खराब होने के कारण वह अपनी गति कम करता है। तो उड़ान के समय में, पहले तो उड़ान का समय एक्स था, अब उड़ान के समय से 30 मिनट की वृद्धि, इसमें एक्स में 30 मिनट की वृद्धि, तो एक्स धन क्या आ जाएगा 30 मिनट। तो देखिए 30 मिनट को क्या घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा, 1/2 आ जाएगा। तो हम लिख देते हैं 1/2, 1/2 आ जाएगा।
तो वह अपनी गति को कितना कम कर रहा है, 400 किलोमीटर प्रति घंटा कम कर रहा है। तो देखिए इसे हम ऑप्शन से हल करते हैं। ऑप्शन से हम x की वैल्यू एक बटे दो, एक से एक बटे दो लेते हैं, एक सही एक बटे दो, तो ये देखिए एक सही एक बटे दो, तो दो एकम दो और एक तीन, तीन बटे दो हो जाएगा ये। एक्स का मान तीन बटे दो रख देते हैं हम। तो देखिए छः हज़ार, एक्स की वैल्यू कितनी है तीन बटे दो, ऋण छः हज़ार, एक्स की वैल्यू तीन बटे दो, धन एक बटे दो। तो देखिए ये जो है दो दो ऊपर चल जाएगा, तो ये जाएगा छः हज़ार गुड़ी दो बटे तीन बटे में तीन माइनस इसके बराबर में चार सौ है, छः हज़ार। ये देखिए दोनों का एलसीएम लेंगे, तीन बटे दो धन एक बटे दो, इनका एलसीएम दो आ गया, तीन और एक कितना हो गया चार, और ये दो ऊपर जा जाए चल जाएगा, तो ये छः हज़ार गुणित दो बटे चार आ जाएगा। तो देखिए ठीक काट देते हैं हम, तीन दूनी छः, तो ये कितने बार कट गया, दो हज़ार बार कट गया। देखिए दो दूनी चार, दो एकम दो, और दो दूनी दो तिया छः, कितने बार कट गया, तीन हज़ार बार कट गया। देखिए कितना हो गया, दो हज़ार गुणित दो, ये हो गया चार हज़ार, और ये कितना हो गया तीन हज़ार आ गया। और ये देखिए बराबर में चार सौ चल रहा है, चार सौ बराबर चार सौ। तो देखिए घटा देते हैं इसे, तो क्या आ जाएगा एक हज़ार बचेगा यहाँ बराबर चार सौ। तो ये देखिए क्या एक हज़ार चार सौ के बराबर है, नहीं है, तो ऑप्शन नंबर एक ए इसका आंसर नहीं हो सकता। अब हम ऑप्शन नंबर बी को लेंगे, एक्स की वैल्यू क्या रखेंगे, दो सही दो ब, एक बटे दो, तो दो दूनी चार और एक पाँच, पाँच बटे दो आ जाएगी एक्स की वैल्यू। इसे हल करेंगे तो हल करते हैं इसे। देखिए तो देखिए ऑप्शन नंबर बी को लेते हैं हम, दो सही एक बटे दो, दो दूनी चार धन एक पाँच, पाँच बटे दो, एक्स बराबर कितना आ जाएगा पाँच बटे दो। तो देखिए एक्स की जगह पाँच बटे दो रख देते हैं, यहाँ पर भी एक्स की जगह पाँच बटे दो रख देते हैं, पाँच बटे दो धन एक बटे दो। हल करते हैं इसे, तो देखिए ये दो ऊपर चल जाएगा, छः हज़ार गुणित दो बटे में क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। फिर माइनस छः हज़ार बटे, ये देखिए पाँच बटे दो धन एक बटे दो, एलसीएम कितना आ गया दोनों का, दो आ गया, और पाँच और एक कितना हो गया छः, ये दो ऊपर चल जाएगा तो इधर गुणे में दो आ जाएगा, बटे में क्या बचेगा, छः बचेगा। तो देखिए ये आ गया बराबर चार सौ चल रहा है, ये देखिए चार सौ। तो देखिए पाँच से कितने बार कटेगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, और ये दो जीरो, बारह सौ बार कट जाता है। और यहाँ पे देखिए छः से छः एकम छः, एक हज़ार बार कट जाएगा। तो क्या बच गया, बारह सौ गुणी दो कितना हो गया, चौबीस सौ, दो हज़ार चार सौ, ऋण एक हज़ार गुणी दो, दो हज़ार बच गया, बराबर में चार सौ चल रहा है। तो देखिए चौबीस सौ में से दो हज़ार चलेगा, कितना बचा, चार सौ बराबर चार सौ। तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी, दोनों वैल्यू बराबर आ रही हैं, तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा दो सही एक बटे दो। उड़ान का मूल समय दो सही एक बटे दो घंटे होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। स्टेशनों पर रुकने के समय को सम्मिलित करने पर किसी रेलगाड़ी की चाल 28 किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि स्टेशनों पर रुकने के समय को हटाकर उसकी चाल 42 किलोमीटर प्रति घंटा है। कितने समय प्रति घंटा की औसत चाल से रेलगाड़ी स्टेशन पर रुकी? तो देखिए स्टेशन को रुकने के समय को सम्मिलित कर रेलगाड़ी की चाल कितनी है, 28 किलोमीटर, और वो स्टेशन पर नहीं रुकती तो उसकी चाल कितनी है, 42 किलोमीटर। तो कितने समय प्रति घंटा की औसत से रेलगाड़ी स्टेशन पर रुकी है, ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं इसे। देखिए तो देखिए जब रेलगाड़ी स्टेशन पर रुकती है तो उसकी चाल कितनी होती है, उसकी चाल होती है 28 किलोमीटर प्रति घंटा, 28 किलोमीटर प्रति घंटा। और वो बिना रुके चलती है तो उसकी चाल कितनी होती है, बयालीस किलोमीटर प्रति घंटा। अट्ठाईस और बयालीस कितना, कितने का गैप है इनके बीच, चौदह का गैप है, चौदह किलोमीटर का गैप। तो देखिए हमें क्या बोल रहा है, रेलगाड़ी कितने कितने समय घंटा की, यानी कि कितने समय प्रति घंटा की औसत से रेलगाड़ी स्टेशन पर रुकी, ये ज्ञात करना है हमें। तो यानी कि टाइम ज्ञात करना है। चाल बराबर क्या होता है, स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो टाइम बराबर क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड आ जाएगा। तो हल कर लेते हैं इसे। देखिए तो देखिए टाइम बराबर क्या हो गया, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। ये देखिए स्पीड दिए दोनों, ये स्पीड है, हम उस स्पीड को लेंगे जिसमें ट्रेन रुकती नहीं। तो बयालीस वाली स्पीड में ट्रेन रुकती नहीं, ये रुक कर चलती है अट्ठाईस वाली स्पीड में। तो हम स्पीड में बयालीस को लेंगे, डिस्टेंस कितनी लेंगे, चौदह ले लेंगे। तो देखिए तो क्या आ गई distance अपन चौदह आ गई और स्पीड क्या आ गई बयालीस आ गई। देखिए चौदह एकम चौदह, चौदह दूनी आठ, चौदह तिया बयालीस, कितना आ गया एक बटे तीन। ये जो एक बटे तीन है ये मिनट में है, इसे घंटे में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, सॉरी ये घंटे में है, एक बटे तीन जो है घंटे में है, तो इसे मिनट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, साठ से गुणा करेंगे। देखिए तीन दूनी छः और ये जीरो, कितना हो गया बीस मिनट। तो क्या आ जाएगा सर बीस मिनट की औसत से रेलगाड़ी स्टेशन पर रुकी। ऑप्शन नंबर कौन सा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा इसका। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए एक जीप एक कार की एक कार का पीछा कर रही है जो जीप से पाँच किलोमीटर आगे है। एक जीप कार का पीछा कर रही है जो जीप से पाँच किलोमीटर आगे है। उनकी चाल क्रमशः नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा तथा पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है। जीप कार को कितने समय के बाद पकड़ लेगी? तो देखिए यहाँ पे जीप जो है कार का पीछा कर रही है, जीप जो है कार का पीछा कर रही है, जो जीप से जीप से कार कितने किलोमीटर की दूरी, पाँच किलोमीटर की दूरी, पाँच किलोमीटर दूर आगे है, जीप से पाँच किलोमीटर आगे है। तो देखिए उनकी चाल, जीप की चाल नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा और कार की चाल पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है। तो हमें क्या ज्ञात करना है, जीप कार को कितने समय में पकड़ लेगी ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं इसे। देखिए तो देखिए जो जीप है उसकी स्पीड कितनी है, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, और कार की स्पीड कितनी है, पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए मैंने यहाँ पे घटाया क्यों, क्योंकि दोनों सापे एक पीछे एक दूसरे का पीछा कर रही हैं, यानी कि सापे एक ही दिशा में चल रही हैं और सापेक्ष चालों को घटाया जाता है, इसलिए यहाँ पे घटाया है मैंने, सापेक्ष चालों को घटाया जाता है। अगर ये एक दूसरे की विपरीत दिशा में चलती तो इन्हें जोड़ा जाता। तो देखिए नब्बे और पचहत्तर के बीच गैप कितने का बन रहा है, पंद्रह का बन रहा है, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा का। और देखिए जो है कार जो है, जीप जो है, जीप कार से पाँच किलोमीटर आगे है, जीप जो है जीप से कार पाँच किलोमीटर आगे है। तो दूरी कितनी आ गई, distance पाँच किलोमीटर हो गई, distance distance हो गई पाँच किलोमीटर। तो देखिए हमें क्या दिया है, देखिए हमें दूरी दी है, दूरी पता है हमें और चाल भी पता है, तो किस बात की कमी है, समय की कमी है। तो समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, टाइम बराबर होता है distance अपॉन स्पीड। तो देखिए distance कितनी है, पाँच किलोमीटर की, और स्पीड कितनी है, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा।
तो क्या आ गया? पाँच, एक बटे तीन, एक बटे तीन घंटा। इसे अब ये चूँकि ये घंटे में, ये हावर में, इसे मिनट में कन्वर्ट करने के लिए क्या किस साठ का गुणा कर देते हैं। देखिए तीन दूनी छः, बीस आ गया। तो जो है जीप जो है कार को कितने मिनट में पकड़ लेगी? बीस मिनट में पकड़ लेगी। ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए कार ए ने 448 किलोमीटर की दूरी 8 घंटे में तय की तथा कार बी ने 9 घंटे में। कार ए से 110 किलोमीटर अधिक दूरी तय की, कार ए से 110 किलोमीटर अधिक दूरी तय की और कार ए कार बी की गति का अनुपात है क्रमशः। तो देखिए कार ए जो है 448 किलोमीटर की दूरी 8 घंटे में तय कर रही है और कार बी जो है 9 घंटे में कार ए से 110 किलोमीटर दूरी अधिक तय कर रही है। तो देखिए 9 घंटे में कितनी दूरी तय अधिक करी, ए से 110 किलोमीटर, ए कितनी तय तय कर रहा है 448, 400 ए से 110 किलोमीटर अधिक, तो कितने हो जाएगा ये, दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा पाँच सौ अंठावन। बी जो है 9 घंटे में पाँच सौ अंठावन किलोमीटर दूरी तय कर रही है। तो कार बी की गति का, कार ए और बी की गति का अनुपात क्या है ये ज्ञात करना है हमें। कार ए और बी की गति का अनुपात क्या है ये ज्ञात करना, हल करते हैं इसे। देखिए तो देखिए कार ए जो है 448 किलोमीटर, ए 448 किलोमीटर की दूरी, distance क्या हो गई 448 किलोमीटर की दूरी 8 घंटे में, टाइम कितना हो गया 8 घंटे में तय कर रही है। तो देखिए हमें दूरी दी है, टाइम दिया है, तो कमी किस बात की है, कमी है स्पीड की। तो स्पीड बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। तो देखिए बराबर क्या आ जाएगा, स्पीड निकाल लेंगे अपन, स्पीड क्या निकल लेंगे, चा, चाल बराबर क्या होता है दूरी बटे समय। तो 448 बटे आठ, टाइम क्या है 8 है। ये देखिए 8 से कितने बार कट जाता है 448, ये 56 बार कट जाता है। अब देखिए आगे कार बी, कार बी 9 घंटे में ए से 110 किलोमीटर अधिक, ए से यानी कि इससे ए से 110 किलोमीटर अधिक, 110 से जोड़ देते हैं यहाँ, देखिए इससे 110 किलोमीटर कितना आ जाता है, ये आ जाएगा पाँच सौ अंठावन किलोमीटर। बी जो है 9 घंटे में पाँच सौ अंठावन किलोमीटर दूरी तय करेगा, तो टाइम कितना आ जाएगा 9 घंटे आ जाएगा। तो इस देखिए यहाँ पे भी दूरी दी है हमें, दूरी पाँच सौ अंठावन किलोमीटर, टाइम 9 दिया है, तो कमी किस बात की, स्पीड की है, तो स्पीड निकाल लेते हैं यहाँ से भी। तो देखिए स्पीड कैसे निकालेंगे, पाँच सौ अंठावन बटे नौ कर देते हैं। ये नौ से कितने बार कट रहा है, बासठ बार कट रहा है।
देखिए यहाँ पे ए जो है, ए ए कितनी स्पीड निकल गई, छप्पन निकल गई, और बी की कितनी निकल गई, बासठ निकल गई। ए की निकल गई छप्पन और बी की निकल गई बासठ, तो इनका रेशो क्या निकल जाएगा, ए अनुपात बी कितना निकल जाएगा, ए अनुपात बी निकल जाएगा बासठ अनुपात छप्पन। ये इधर चल जाएगा, ये इधर आ जाएगा। तो इस देखिए बासठ को दो से काट लेते हैं, दो चार दो तिया छः, दो एकम दो अनुपात, ये देखिए फिर दो से कट रहा है, छप्पन को काट लेते हैं अब, दो दूनी चार और दो आठ है सोलह, कितना आ गया रेशो, अट्ठाईस अनुपात इकतीस अनुपात अट्ठाईस। Option number A, option number A आएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए एक रेलगाड़ी तथा एक कार की गति का अनुपात क्रमशः सोलह अनुपात पंद्रह। एक बॉक्स एक बस 480 किलोमीटर की दूरी आठ घंटे में तय करती है। बस की गति रेलगाड़ी की गति की तीन चौथाई है। छः घंटे में कार कितनी दूरी तय करेगी? तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन को समझते हैं। एक रेलगाड़ी एक कार की गति का अनुपात, रेलगाड़ी की रेलगाड़ी की चा गति कितनी हो जाएगी सोलह और कार की गति कितनी हो जाएगी पंद्रह आ जाएगी। फिर बोल रहा है एक बस एक बस जो है चार सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी आठ घंटे में तय करती है। बस की गति, जो बस की जो गति है रेलगाड़ी की गति का बराबर रेलगाड़ी की गति का कितना है तीन चौथाई, तीन बटे चार भाग है। तो छः घंटे में कार कितनी दूरी तय करेगी ये ज्ञात करना है। कार छः घंटे में कितनी दूरी तय करेगी, हल करते हैं इसे। देखिए तो देखिए क्वेश्चन में एक रेलगाड़ी तथा एक कार की गति का अनुपात कितना दिया है, क्या दिया है अनुपात सोलह अनुपात सोलह अनुपात पंद्रह दिया है। बस और कार की कार की गति का रेशो, तो देखिए बस और कार का रेशो कितना है सोलह अनुपात पंद्रह, सोलह अनुपात पंद्रह है। तो देखिए फिर आगे बोल रहे हैं क्वेश्चन में एक बस 480 किलोमीटर दूरी आठ घंटे में तय करती है। तो देखिए दूरी कितनी तय कर रही है 480 किलोमीटर की, और टाइम कितना है आठ घंटे है। तो देखिए दूरी है टाइम है, तो कमी किस बात की है स्पीड की है, और चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। तो देख लीजिए चार सौ अस्सी बटे आठ कर दीजिए। तो देखिए आठ छिंग अड़तालीस और ये जीरो, स्पीड कितनी ली गई साठ किलोमीटर प्रति घंटा, साठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए फिर आगे क्या बोल रहा है, बस की गति, बस की गति रेलगाड़ी की गति की तीन चौथाई है। तो, तो बस की गति कितनी देखिए बस की गति रेलगाड़ी की गति की तीन चौथाई है। तो बस की गति कितनी है? साठ है। ये देखिए साठ निकाले हमने स्पीड बस की, साठ हो गई। अब रेलगाड़ी के देखिए ये इसका पक्षांतर होके इधर जाएगा तो ये कितना हो जाएगा? चार बटे तीन हो जाएगा। चार ऊपर चल जाएगा, तीन नीचे चल जाएगा। तो देखिए ये हो जाएगा साठ गुणित चार बटे तीन। तो देखिए तीन दूनी छः, बीस बार कट गया। तो देखिए अब क्या बचा, बीस गुणित चार कर दीजिए, कितना आ जाएगा? अस्सी आ जाएगा। रेल की स्पीड कितनी निकल गई? अस्सी निकल गई। रेल की स्पीड अस्सी निकल गई। तो देखिए तो हमें बोल रहा है कि कार बस की जो है गति, तो देखिए यहाँ पे हमें रेल की गति कितनी निकल गई? अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा निकल गई स्पीड। लेकिन एक्चुअल वास्तविक गति कितनी दी है हमें? सोलह किलोमीटर दिए प्रति घंटा दिए। ये देखिए रेल की। तो देखिए यहाँ पे सोलह जो है अस्सी के बराबर है, सोलह जो है अस्सी के बराबर है, तो एक कितने के बराबर होगा? एक कितने के बराबर होगा? पाँच के बराबर होगा। सोलह से अस्सी कितने बार कट गया? पाँच बार। एक पाँच के बराबर होगा। तो जब जब ये पाँच के एक के पा, एक पाँच के बराबर है तो ये भी होगा पाँच के बराबर। जब ये वाली वैल्यू पाँच के बराबर है, एक एक की वैल्यू पाँच के बराबर है, तो पंद्रह के वैल्यू कित, किस कितनी होगी? तो देखिए पंद्रह गुणित पाँच कर देंगे कितना आ जाएगा? पचहत्तर आ जाएगा। तो देखिए बस की कार की स्पीड कितनी निकल गई? पचहत्तर किलोमीटर, यानी प्रति घंटा, एक घंटे में पचहत्तर किलोमीटर तय करेगी। तो हमें बोल रहा है क्वेश्चन में, तो कार छः घंटे में कार कितनी दूरी तय करेगी? तो एक घंटे में पचहत्तर, तो छः घंटे में कितनी? पचहत्तर गुणा छः कर देंगे। तो देखिए पचहत्तर गुणा छः तो कितना आ जाता है ये? ये आ जाएगा चार सौ पचास। चार सौ पचास किलोमीटर दूरी तय करेगी बस। छः घंटे, कार छः घंटे में चार सौ पचास किलोमीटर दूरी तय करेगी। ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। तो देखिए क्वेश्चन क्या दिया है, एक कार, जीप और ट्रैक्टर की गति, एक कार कार जीप और ट्रैक्टर की गति का अनुपात तीन अनुपात पाँच अनुपात दो है। जीप की गति ट्रैक्टर की गति की दो सौ पचास प्रतिशत है। तो जो बारह घंटे में 360 किलोमीटर दूरी तय करता है। यहाँ तय करता है बोलता है, यानी कि ट्रैक्टर की ट्रैक्टर तय करता है, करता है बोल रहा है तो ट्रैक्टर करता है शब्द किसके लिए होगा, ट्रैक्टर के लिए होगा। कार तथा जीप की मिलकर औसत गति कितनी है? तो देखिए क्वेश्चन को समझते हैं। कार, जीप और ट्रैक्टर तीनों की गतियों का अनुपात कितना दिया है, तीन अनुपात पाँच अनुपात दो। कार जीप की गति ट्रैक्टर की गति की 250% है। तो देखिए जीप की गति कितनी है, पाँच है, और ट्रैक्टर की गति दो है, तो 250 यानी कि ढाई गुना है इसका, ढाई गुना है पाँच, ढाई और ढाई कितने होते हैं, पाँच होते हैं, ढाई गुना है। तो ये देखिए 250% है जो है रियल में। ये हमें कंफ्यूज करने के लिए दिया है, इसका क्वेश्चन हल है ही नहीं है, यानी कि इसको हल नहीं करना है हमें, ये हमें क्वेश्चन यानी कि कंफ्यूज करने के लिए बनाया गया है। इसे 250% है बोल रहा है, ये कंफ्यूज करने के लिए बनाया है। तो आगे देखिए फिर, जो 12 घंटे में, जो कौन ट्रैक्टर 12 घंटे में 360 किलोमीटर की दूरी तय करता है, करता है बोल रहा है, जीप और कार के लिए करती है आता, करता है बोल रहा है, ट्रैक्टर की बात कर रहा है। तथा जीप कार, फिर बोल रहा है कार तथा जीप मिलकर औसत गति कितनी है, हल करते हैं इसे। देखिए तो देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, कार, जीप और ट्रैक्टर की गतियों का अनुपात कितना है, कार तीन अनुपात पाँच अनुपात दो, ये रेशो दिया है। तो देखिए फिर बोल रहा है जीप की गति ट्रैक्टर की गति का 250% है, वो तो है ही, दिख रहा है हमें। जो 12 घंटे में 360 किलोमीटर दूरी तय करता है, यानी कि ट्रैक्टर जो है 12 घंटे में 360 किलोमीटर दूरी तय करता है। तो देखिए टाइम कितना है, 12 है, distance कितना है, दूरी 360 है। तो कमी किस बात की, दूरी है, टाइम है, तो स्पीड की कमी है। चार बराबर दूरी बटे समय होता है, 360 बटे बारह, बारह चौबीस बारह तेरह छत्तीस, कितना निकल गया, 30 आ गई। स्पीड कितनी आ गई, 30 आ गई। ट्रैक्टर की स्पीड 30 आ गई। तो देखिए ट्रैक्टर की स्पीड कितनी निकली, 30 निकल गई। ट्रैक्टर की स्पीड कितनी निकल गई, 30 निकल गई। जो 30 है, 30 दो का कितने गुना है, 30 दो का कितने गुना है, 15 गुना है। ये देखिए 15 दूनी 30, 15 गुना है, तो 5 भी 15 गुना होगा। कार की चाल गति भी 15 गुनी होगी।
देखिए तो पंद्रह गुणित पाँच कितना हो जाता है, पचहत्तर हो जाता है, और पंद्रह तिया पैंतालीस हो गया। ये देखिए ये ये क्या निकल गई, कार की स्पीड निकल गई, ये जीप की स्पीड निकल गई, ये ट्रैक्टर की स्पीड निकल गई। अब हमें बोल रहा है कार तथा जीप मिलकर औसत गति कितनी है। कार तथा जीप देखिए ये कार और ये जीप औसत गति बोल रहा है, इसलिए दोनों को जोड़ देते हैं। पैंतालीस और पचहत्तर कितना हो गया, एक सौ बीस हो गया। औसत गति तो दो से भाग दे देते हैं, दो छिंग बारह और ये जीरो, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए एक मालगाड़ी दिल्ली से मुंबई के लिए 40 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से रवाना होती है। इसके दो घंटे बाद, इसके दो घंटे बाद एक एक्सप्रेस प्रति घंटा की औसत चाल से रवाना चलकर पहले रवाना हुई मालगाड़ी के समांतर पथ पर रवाना होती है। दिल्ली से किस दूरी पर एक्सप्रेस गाड़ी मालगाड़ी से जा मिलेगी? तो देखिए क्वेश्चन बोल रहे हैं एक मालगाड़ी, एक मालगाड़ी जो है पहली मालगाड़ी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से मुंबई से दिल्ली से मुंबई के लिए रवाना होती है। तो दो घंटे बाद एक्सप्रेस गाड़ी यानी कि पहले ये जो मालगाड़ी है 40 किलोमीटर एक घंटे में चल रही है, तो दो घंटे बाद क्या हो रही है एक्सप्रेस गाड़ी, तो दो घंटे तक ये कितनी दूरी तय कर लेगी, 80 किलोमीटर तय कर लेगी। दो घंटे बाद एक एक्सप्रेस गाड़ी दिल्ली से दिल्ली से मुंबई के लिए 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर पहले रवाना हुई मालगाड़ी के समांतर पथ पर रवाना होती है। तो देखिए जो है दूसरी एक्सप्रेस गाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है, तो ये दोनों मालगाड़ी और एक्सप्रेस एक्सप्रेस एक दूसरे से कम मिलेंगे, ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं इसे। तो देखिए ये हो गई दिल, दिल्ली और ये हो गई मुंबई। दिल्ली से मुंबई के लिए, दिल्ली से मुंबई के लिए एक मालगाड़ी, मालगाड़ी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से रवाना होती है। मालगाड़ी जो है 40 किलोमीटर इसकी स्पीड, 40 किलोमीटर स्पीड है। तो दो घंटे बाद एक्सप्रेस गाड़ी रवाना हो रही है, तो ये जो है दो घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगी, 80 किलोमीटर यहाँ तक पहुँच जाएगी, 80 किलोमीटर दूरी तय कर लेगी। फिर एक्सप्रेस गाड़ी एक्सप्रेस गाड़ी दो घंटे बाद रवाना होती है, उसकी चाल कितनी है? उसकी चाल है साठ किलोमीटर प्रति घंटा। साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से रवाना होती है। तो वे दोनों आपस में कब मिलेगी ये ज्ञात करना है हमें। वो वे दोनों आपस में कब मिलेगी ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं, देखिए। तो देखिए एक्सप्रेस एक्सप्रेस की गाड़ी की चाल कितनी है? साठ किलोमीटर प्रति घंटा। और जो मालगाड़ी है उसकी चाल कितनी है? चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए इन दोनों घटा देंगे, क्यों घटाएंगे? क्योंकि सापेक्ष चाल दोनों एक ही दिशा में चल रही हैं। सापेक्ष चाल में घटाया जाता है और निरपेक्ष चाल यदि वे एक दूसरे के विपरीत चलती तो जोड़ा जाता। तो घटा देंगे तो क्या आ जाएगा, इन दोनों के बीच का distance कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। तो देखिए सापेक्ष चाल कितनी निकल गई, बीस किलोमीटर प्रति घंटा। और दूरी हमें क्या दिए, दूरी देखिए अस्सी किलोमीटर अस्सी किलोमीटर आ गई। दो घंटे में अस्सी किलोमीटर तय कर रही है मालगाड़ी, तो दूरी कितनी हो गई, अस्सी किलोमीटर हो गई। दूरी हो गई अस्सी किलोमीटर। दूरी है, स्पीड है, देखिए ये स्पीड है, दूरी है, स्पीड है, तो कमी किस बात की है, टाइम की है। तो देखिए टाइम बराबर हो क्या होता है, distance अपॉन स्पीड। तो distance कितनी है, अस्सी बटे स्पीड कितनी है, बीस की, बीस चौके अस्सी। तो इससे क्या जो टाइम क्या निकल गया, चार घंटे निकल गया, चार घंटे टाइम निकल गया। इससे ये पता चलता है हमें कि जो एक्सप्रेस गाड़ी है मालगाड़ी को चार घंटे में पकड़ेगी, चार घंटे में पकड़ेगी। और हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा है एक्सप्रेस गाड़ी और मालगाड़ी दिल्ली से किस दूरी पर मिलेगी, किस दूरी दूरी निकालना है हमें। तो देखिए दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर क्या होता है, स्पीड, स्पीड गुणित टाइम। तो देखिए स्पीड कितनी है एक्सप्रेस की, एक्सप्रेस की स्पीड है साठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो स्पीड कितनी आ जाएगी, साठ, और टाइम आ जाएगा अब चार घंटा। तो देखिए साठ गुणित चार कर देते हैं तो distance कितनी आ जाएगी, साठ गुणित चार ये हो जाता है दो सौ चालीस, दो सौ चालीस किलोमीटर। दो सौ दिल्ली से दो सौ चालीस किलोमीटर बाद जो है एक्सप्रेस गाड़ी मालगाड़ी को पकड़ेगी। ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा इसका आंसर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
एक कार शहर वाई से शहर जेड की दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तथा शहर जेड से वाई की दूरी पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करती है। औसत गति कितनी है? तो देखिए क्वेश्चन को समझते हैं। एक्स से जेड दो शहर हैं तो वो जाती साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से है और आती कितनी है? जेड से वाई आती पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो औसत गति निकालना है तो हल करते हैं, देखिए कैसे करेंगे। तो देखिए औसत गति का क्या सूत्र होता है, टू एक्स वाई बटे एक्स धन वाई, ये औसत गति का फार्मूला होता है। तो देखिए वैल्यू रख देते हैं, जो जाता है एक्स, जाने के समय को हम एक्स मान लेते हैं और आने के समय को वाई मान लेते हैं। तो देखिए दो गुणित साठ की स्पीड से जाता है तो एक्स की जगह साठ आ जाएगा और पैंसठ की स्पीड से वापस आता है तो वाई की जगह पैंसठ आ जाएगा बटे एक्स धन वाई, तो साठ धन पैंसठ। तो देखिए आगे हल करते हैं इसे, दो गुणित साठ धन पैंसठ बटे साठ और पैंसठ कितना हो गया, ये हो गया एक सौ पच्चीस। तो देखिए पाँच दूनी दस और पाँच पच्चीस, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच पच्चीस, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, क्या बच गया देखिए तेरह गुणित बारह गुणित दो कितना हो गया, तीन सौ पंद्रह हो गया, तीन सौ बारह, तीन सौ बारह बटे पाँच, ये पाँच से कितने बार कट जाएगा, बासठ दशमलव चार बार कट जाता है, बासठ दशमलव चार बार। तो औसत गति कितनी निकल गई, बासठ दशमलव चार किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर बी आ गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए एक व्यक्ति एक खड़ी हुई बस को 18 सेकंड में पार कर सकता है, यही बस 4 सेकंड में एक खंबा पार करती है। बस तथा उस व्यक्ति की गति का अनुपात है। तो देखिए क्वेश्चन को समझते हैं। जो बस है, जो खड़ी हुई बस 18 सेकंड में पार कर, एक व्यक्ति जो है बस को 18 सेकंड में पार करता है, यही बस 4 सेकंड में खंबे को पार करती है। तो उस व्यक्ति की गति, बस और व्यक्ति की गति का अनुपात क्या है ये ज्ञात करना है हमें। व्यक्ति की गति और बस का रेशो पता करना है, हल करते हैं। तो देखिए दोस्तों ये कोई बस हो गई, ये बस हो गई, इसकी जो है दूरी, बस की लंबाई कितनी हो गई, दूरी एक मान लेते हैं इसे। तो कोई व्यक्ति जो है एक खड़ी हुई बस को 18 सेकंड में पार करता है, 18 सेकंड में पार करता है बस को, तो टाइम क्या है 18 सेकंड आ गया, और दूरी कितनी है एक आ गई।
तो देखिए चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। दूरी एक है, समय अठारह सेकेंड है। तो देखिए चाल बराबर स्पीड बराबर दूरी बटे समय, तो मान रख देते हैं। तो क्या आ जाएगा दोस्तों, एक बटे दूरी एक है ये देखिए, और टाइम अठारह है तो अठारह आ जाएगा बराबर। फिर आगे क्वेश्चन में बोल रहा है यही बस चार सेकंड में एक खंबा पार करती है। तो बस की क्या है, चार सेकंड में खंबा पार कर रही है, टाइम कितना आ गया फिर चार सेकंड आ गया टाइम। और देखिए बस की लंबाई तो दूरी तो एक ही है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, एक माना ही हमने। तो देखिए फिर स्पीड क्या निकल जाएगी, स्पीड निकल जाएगी दूरी बटे समय। तो दूरी एक है और समय चार सेकंड है, एक बटे चार हो गया। तो देखिए दो दूनी चार और दूनी में अठारह। आगे देखिए क्या बच गया, एक बटे नौ बराबर एक बटे दो। तो इसका इधर गुणा कर दीजिए, इसका इधर गुणा कर दीजिए, दो। तो देखिए दो बराबर क्या आ गया, नौ आ गया। तो यहाँ पे देखिए बस की जो वैल्यू है कितनी हो गई, दो हो गई, और व्यक्ति की वैल्यू नौ हो गई। तो देखिए बस की वैल्यू दो है और व्यक्ति की वैल्यू कितनी है, नौ है। तो इनका रेशो क्या निकल जाएगा, बी अनुपात वी व्यक्ति। तो ये निकल जाएगा, ये इधर चल जाएगा, ये इधर चल जाएगा, नौ अनुपात दो। Option number A, option number A इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, दो शहर ए तथा बी एक दूसरे से 500 किलोमीटर की दूरी पर है। एक रेलगाड़ी प्रातः आठ बजे ए से बी की ओर 70 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है। 10 बजे एक अन्य गाड़ी बी से ए की ओर 110 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है। दोनों गाड़ियां आपस में कब मिलेगी ये ज्ञात करना है। तो देखिए क्वेश्चन समझते हैं। ए और बी दो शहर है, ए से बी के बीच की दूरी कितनी है, 500 किलोमीटर है। एक रेलगाड़ी प्रातः आठ बजे ए से बी की ओर 70 किलोमीटर प्रति स्पीड कितनी है, 70 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है। और ए दस बजे एक अन्य रेलगाड़ी, तो देखिए पहले तो ये जो है ये ए शहर हो गया, ये बी शहर हो गया, इसके बीच की दूरी कितनी है, 500 किलोमीटर, 500 किलोमीटर दूरी है। तो ए जो है आठ बजे चालू होती है, आठ बजे चालू होती है। ए जो है पहली रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी आठ बजे चालू होती है, कितने की स्पीड से, सत्तर की स्पीड से चालू होती है, सत्तर की स्पीड से चलती है। और फिर दूसरी गाड़ी कितने बजे चालू होती है, दस बजे चालू होती है, दस बजे चालू होती है।
मैं दस को यहाँ लिख देता हूँ, दस बजे चालू होती है। तो देखिए आठ और दस के बीच कितने का गैप है, दो का, यानी कि दो घंटे बाद चालू होती है। तो दो घंटे में पहली वाली रेलगाड़ी सत्तर की स्पीड से कितनी दूरी तय कर लेगी, पाँच सौ में से सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस हो गया, एक सौ चालीस किलोमीटर तय कर लेगी पाँच सौ में से एक सौ, तो बचेगी कितनी, एक सौ, पाँच सौ में से एक सौ चालीस को घटा दीजिए तो बच जाती कितनी, तीन सौ साठ बच जाएगी, तीन सौ साठ किलोमीटर दूरी बच जाएगी, तीन सौ साठ किलोमीटर दूरी शेष बच जाती है। और फिर बोल रहा है बी ए की ओर एक सौ दस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है तो दोनों गाड़ियां आपस में कब मिलेगी, दोनों गाड़ियां आपस में कब मिलेगी ये ज्ञात करना है हमें, आपस में कब मिलेगी ज्ञात करना है। तो हल करते हैं। देखिए तो देखिए टोटल दूरी कितनी हो गई, पाँच सौ किलोमीटर दूरी है। पहली रेलगाड़ी आठ बजे चालू होती है और दूसरी दस बजे चालू होती है। आठ और दस के बीच कितने का गैप बढ़ रहा है, दो, दो घंटे में। ये पहली वाली रेलगाड़ी जो सत्तर की स्पीड से चलती है, सत्तर की स्पीड से, तो दो घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगी, एक सौ चालीस किलोमीटर। अब देखिए पाँच सौ में से एक सौ चालीस गए, कितने बचे, तीन सौ साठ बच जाते हैं। तीन सौ साठ किलोमीटर दूरी शेष बची है, तीन सौ साठ किलोमीटर दूरी शेष बच गई है। तो देखिए फिर बोल रहा है आगे क्वेश्चन, पहली वाली गाड़ी देखिए कितनी सत्तर की स्पीड से चल रही है और दूसरी गाड़ी एक सौ दस की स्पीड से चल रही है। तो देखिए ये क्या है, निरपेक्ष चाल है, एक दूसरे के विपरीत है, इसलिए ये जुड़ेंगी। और ये सापेक्ष होती तो ये घटती। तो सत्तर और एक सौ दस कितने हो गए, सत्तर और एक सौ दस कितने हो गए, एक सौ अस्सी हो गए, एक सौ अस्सी हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये हो गई स्पीड। तो देखिए हमसे बोल रहा है दोनों गाड़ियाँ आपस में कब मिलेगी। तो ये देखिए ये हो गई डिस्टेंस, बची इतनी तो बची इतनी, तो दो घंटे पहले इसने पहली वाली रेलगाड़ी 140 किलोमीटर तय कर ली, तो इतनी बची 360 बची। स्पीड 180 है, दूरी एक 360 है। कमी किस बात की है, टाइम की है। टाइम बराबर क्या होता है, दूरी बटे, तो दूरी देखिए दूरी कितनी है 360 बटे चाल, चाल स्पीड कितनी है 180, तो काट देते हैं तो देखिए ये जो है 180 से कितने बार कटेगा, दो बार कट जाएगा, यानी कि दो घंटे। अब देखिए वो बोल रहा है दोनों गाड़ी आपस में कितने समय मिलेगी, समय दिया है। तो देखिए दस बजे चालू हो रही थी, पहले वाली तो आठ बजे चालू हो रही थी, लेकिन दूसरी वाली दोनों गाड़ियाँ यानी कि चालू कितने समय चालू हो रही हैं, दस गाड़ी दस बजे, सिर्फ आठ बजे तो सिर्फ एक ही चालू थी, दोनों नहीं थी, दोनों दस बजे चालू हो रही हैं, दूसरी भी दस बजे हो रही, दूसरी दस बजे हो रही है, तो यानी कि दोनों दस बजे चल रही हैं। तो दस देखिए दस बजे और ये दो घंटे दो जोड़ लीजिए, कितने हो गए बारह, यानी कि दोनों आपस में कितने बजे मिलेगी, बारह बजे मिलेगी दोपहर में, ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, आगे के क्वेश्चंस अगले पार्ट में करेंगे। Time and distance का पार्ट थर्ड जल्दी ही अपलोड होगा, तो जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा। साथ ही इस बेल के आइकन को दबा दीजिए, इससे क्या होगा हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे।